ठीक है, आज आज की इस video में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने bsnl सिम की last 5 कॉल्स details kaise nikale सकते हैं एक यूएसएसडी कोड की सहायता से, जो कि आज की इस video में आपको full process बताने वाला हूं कि आपको bsnl सिम की कॉल डिटेल कैसे निकालनी है एक यूएसएसडी कोड की सहायता से। सो वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगी और साथ में हेल्पफुल भी होने वाली है। इस वीडियो को लाइक कर देना और प्लीज़ चैनल पर नहीं आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को जो कर देना। So guys video को स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम।
So guys आपको अपने bsnl सिम के last 5 कॉल्स चेक करने के लिए, मतलब लास्ट कॉल्स details निकालने के लिए सिंपली से आपको अपने फ़ोन डायलर को ओपन करना है। और वीडियो को मैं आपको स्टार्टिंग में बता दूं कि वीडियो को बिल्कुल भी आपको स्किप नहीं करना, वरना आप कोई भी स्टेप मिस्टेक कर जाएंगे और फिर आप बोलेंगे कमेंट पर भाई मैं नहीं चेक कर पाया last 5 call detail. तो आपको वीडियो को बिल्कुल बिना स्किप किए तक कंप्लीट जरूर देखना है। तो सिंपल से आपको डायल करना है एक यूएसएसडी कोड, आप ध्यान से देखिए तभी आप देख पाएंगे। आपको डायल करना है स्टार वन टू थ्री एच और सिंपल से आपको bsnl सिम से कॉल लगा देनी है। कॉल लगाने के बाद ये यूएसएसडी कोड रनिंग में है, जैसे कि आप देख सकते हैं। इसके बाद आपके पास एक विंडो खुल कर आएगी, जैसे कि आप देख सकते हैं। इस विंडो पर आपको देखने को मिल जाता है 7 नंबर का option for view last 5 calls. तो सिंपल से आपको 7 प्रेस करके इधर पर सेंड पर क्लिक कर देना है। सेंड पर क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने आएगा। इस पर आपको कॉल रिकॉर्ड दिखाई जाएगी और साथ में कॉस्ट वगैरह दिखाई जाएगी कॉल की आपकी कि कितनी कॉस्ट लगी है और कितनी देर तक बात की गई थी और किस नंबर से बात की गई थी। जैसे कि आप देख सकते हैं इस नंबर पर हमारी बात हुई थी, मैं नंबर हाइड कर रहा हूँ फिलहाल में तो दिखा नहीं सकता। और सिंपल से आपको इधर पर देखने को मिल जाता है डायल 1 फॉर मोर, मतलब आप 1 डायल करेंगे तो आपको और भी कॉल्स देखने को मिलेंगी। तो आपको सिंपल से 1 डायल करना है। इसके बाद आपको आपके बैलेंस वैलेंस की इन्फॉर्मेशन दी जाएगी, जैसे कि आप देख सकते हैं। और साथ में इसके बाद आपको फिर से 1 डायल करना है। फिर से 1 डायल करने के बाद इधर पर आपको एक नंबर दिया जाएगा। फिर इधर से आपका पूरा काम शुरू होता है, मतलब किस नंबर से आपकी बात हुई थी। तो इस नंबर से हमारी बात हुई थी पहले, फिर मैं फिर से आपको 1 प्रेस करना है, फिर आपको सेंड करना है, फिर आपकी कॉल डिटेल निकलती चली जाएगी, जैसे कि आप देख सकते हैं। फिर हमारी इस नंबर से बात हुई थी, फिर हम 1 प्रेस करते हैं, फिर हमारी इस नंबर से बात हुई थी, जैसे कि आप देख सकते हैं। और फिर हम करते हैं 1, फिर हमारी इस नंबर से बात हुई थी। तो ऐसे ऐसे हमने 5 कॉल डिटेल इधर पर निकाल ली। तो इस तरह से आपको 1 प्रेस सेंड करके करके मतलब प्रेस करना है, फिर से सेंड करना है, प्रेस करना है, फिर से सेंड करना है, तभी आपकी कॉल details निकल आएंगे। बस यही तरीका आपको bsnl सिम की कॉल डिटेल निकालने का देखने को मिलता है और कोई भी तरीका आपको bsnl सिम का कॉल डिटेल निकालने का देखने को नहीं मिलता। सो गाइस आज की इस video में कुछ इतना ही बताना था, बट आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही तो मेरे Instagram पर आप पूछ सकते हैं, यूजर नेम है ट्वेंटी सेवन, लिंक डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। और प्लीज चैनल पर नहीं आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को जो कर देना। Thanks for watching आज।